नमस्कार किसान भाइयों, TAC Agri Solutions में आपका स्वागत है। आज हम एक बैगन के खेत देखने आए हुए थे। जैसा कि आप इस वीडियो के माध्यम से देख सकते हैं, यहाँ पे लगभग एक एकड़ क्षेत्र में बैगन की रोपाई की गई है। इस समय जो बैगन के पौधे में समस्या है, जैसा कि आप भी इस वीडियो के माध्यम से देख रहे हैं, पत्तियों में पीलापन है, धब्बे भी पड़े हुए हैं और पत्तियाँ सूख भी जा रही हैं। किसान भाइयों, यह जो समस्या है, इसमें रस चूसने वाले कीट, सफ़ेद मच्छर, व्हाइट फ्लाई, Aphid या थ्रिप्स के कारण है। ये कीट पौधे की कोमल पत्तियों से रस चूस लेते हैं, जिससे पत्तियों में पीलापन आ जाता है, सिकुड़न आ जाती है और पत्तियाँ सूख जाती हैं और पौधे का वृद्धि एवं विकास रुक जाता है। जो फूल होते हैं धीरे धीरे सूख के गिरने लगते हैं, जिससे फल भी नहीं बनते हैं और फल बनते भी हैं तो उसमें टेढ़े मेढ़े से दिखाई देने लगते हैं और हमारे किसान भाइयों को बहुत अधिक नुकसान का सामना करना पड़ता है। किसान भाइयों, अगर आपके खेत में भी ऐसी समस्या बनी हुई है और यदि और आप बैगन की खेती करते हैं तो आप लोगों को यह वीडियो अंत तक अवश्य देखना चाहिए। हम कुछ दवाओं का नाम बता दे रहे हैं, अगर समय रहते हुए आप इन दवाओं का छिड़काव कर देते हैं तो इस कीट से आप अपनी फसल को बचा सकते हैं, जिससे हमारे किसान भाई अपने होने वाली आर्थिक क्षति से बच सकते हैं। इसके नियंत्रण के लिए आप एसीफेट पचास प्रतिशत प्लस इमिडाक्लोप्रिड एक दशमलव आठ प्रतिशत एस पी में दवा आती है, इसका छिड़काव कर सकते हैं। यदि इसकी मात्रा की बात करते हैं तो 400 ग्राम दवा को प्रति एकड़ आप 150 से 200 लीटर पानी में घोल बनाकर आपका छिड़काव कर सकते हैं। यह दवा बाजार में अनेक व्यापारिक नामों से उपलब्ध हो, जिस भी नाम से आपके यहाँ दवा उपलब्ध हो उसका छिड़काव कर सकते हैं। जैसे आपको यूपीएल की लेंसर गोल्ड नाम से मिल जाएगी, इसका भी आप छिड़काव कर सकते हैं। अतः किसान भाई, इसके अलावा यदि ये नहीं मिलती तो आप किसी दूसरी दवा का भी छिड़काव कर सकते हैं। जैसे बायर की आप सोलोमन का छिड़काव कर सकते हैं। इसकी टेक्निकल की बात करते हैं, इसमें बीटा साइफ्लोथ्रिन प्लस इमिडाक्लोप्रिड दवा है, दो दवा है। यदि इसकी मात्रा की बात करते हैं तो 80 एम एल दवा को प्रति एकड़ आप 150 से 200 लीटर पानी में घोल बनाकर छिड़काव कर सकते हैं। अतः किसान भाई, यह दवा बाजार में अनेक व्यापारिक नामों से उपलब्ध हो, आपके बाजार में जिस भी नाम से उपलब्ध हो उसका छिड़काव कर सकते हैं। यदि आप बाहर के लेते हैं तो सोलोमन नाम से आपको आसानी से मिल जाएगी। अतः किसान भाई, आपके बाजार में यह भी दवा नहीं मिलती है तो ऐसी स्थिति में फ्लोनिकैमिड पचास प्रतिशत डब्ल्यू जी में दवा आएगी, इस दवा का छिड़काव कर सकते हैं। यदि इसकी मात्रा की बात करते हैं तो 60 ग्राम दवा को प्रति एकड़ आप 150 से 200 लीटर पानी में घोल बनाकर छिड़काव कर सकते हैं। इस दवा का प्रभाव लगभग 10 दिन तक रहता है। किसान भाइयों, यह दवा बाजार में अनेक व्यापारिक नामों से उपलब्ध है, आपके यहाँ जिस भी नाम से उपलब्ध है उसका छिड़काव कर सकते हैं। जैसे कि आपको यूपीएल की उलाला नाम से मिल जाएगी।
किसान भाइयों, हमेशा ध्यान रखें, एक ही दवा का छिड़काव आप अपने खेत में बार बार ना करें, नहीं तो उस कीट को उस दवा के प्रति प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती है और उस कीट का नियंत्रण आसानी से नहीं हो पाता है। तो हमेशा ध्यान रखें, एक दो बार दवा का छिड़काव करने के बाद जब तीसरी बार दवा का छिड़काव करें तो उस दवा को अवश्य चेंज कर दें। अतः किसान भाई, खेती से संबंधित अधिक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और जो भी हमारे किसान भाई आज हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, यदि हमारी वीडियो पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार किसान भाइयों।